आज की रेसिपी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने एक कप अरहर की दाल और एक कप चने की दाल भिगोकर रख दिया था रात को ही। ये अच्छी तरह से फूल चुका है और इसे मैंने तीन चार पानी से अच्छी तरह से धुल दिया है। और अब हम इसे डाल देंगे मिक्सर जार में। और अब इसी में डाल देंगे आधा कप पानी, दो इंच कटा हुआ अदरक डाल देंगे, दो चम्मच डाल देंगे जीरा, हरी मिर्च डाल देंगे अपने टेस्ट के अनुसार। आपको कितना चटपटा खाना है आप उसके हिसाब से हरी मिर्च डाल सकते हैं। और अब जार का ढक्कन बंद करके खूब अच्छी तरह से पीस कर तैयार कर लेंगे दाल को। यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने दाल को अच्छी तरह से पीस कर तैयार कर लिया है। इसे हमें ज़्यादा महीन नहीं करना है, इसी तरीके से दरदरा पीस कर तैयार करना है। और अब इसी में डाल देंगे एक चम्मच हल्दी पाउडर, नमक डाल देंगे स्वाद अनुसार, थोड़ी सी लाल मिर्च का पाउडर डाल देंगे। और अब इन सबको डालने के बाद खूब अच्छी तरह से इसे मिला देंगे। इसे मिलाने के बाद हम इसी तरीके से अपने हाथों में थोड़ा सा पानी लगाकर छोटा छोटा बड़ा बनाकर तैयार करेंगे इसी तरीके से। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, मैंने दो मीडियम साइज़ का प्याज काट के रख लिया है। इसे मिक्सी जार में डाल देंगे। और अब डालेंगे दो इंच कटा हुआ अदरक और हरी मिर्च, थोड़ा सा छीला हुआ लहसुन डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से पीस कर तैयार कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए मैंने मसाले को पीस कर तैयार कर लिया है। इसी तरीके से हमें मसाला पीसना है। और एक मीडियम साइज़ का प्याज मैंने काट के रख लिया है तड़का लगाने के लिए। और यहाँ पर मैंने कढ़ाई में तेल डालकर गैस पे चढ़ा दिया है। तेल कढ़ाई में गर्म हो गया है। एक एक बड़ा इसी तरीके से बनाकर डालेंगे। गैस को हाई फ्लेम पे रखेंगे। और अब एक तरफ सेकने के बाद बड़े को हम पलट देंगे इसी तरीके से धीरे धीरे। गैस को मीडियम फ्लेम पे कर देंगे और इसे अच्छी तरह से उलट पलट कर फ्राई करेंगे। और यहाँ पर आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, हमारे बड़े अच्छी तरह से फ्राई हो गए हैं। और अब हम इसे निकाल देंगे एक बर्तन में। चलिए इसे मैं आपको तोड़कर दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना सॉफ्ट और मुलायम बनकर तैयार हुआ है हमारा बड़ा। इसी तरीके से हम सारे बड़े बनाकर तैयार कर लेंगे।
और जो हमारा तेल कढ़ाई में बच गया था, उसी तेल में हम तड़का लगा देंगे प्याज और तेज़पत्ता का। इसे डालकर हल्का फ्राई करेंगे। और अब इसी में डाल देंगे हल्दी पाउडर, सब्जी मसाला। सब्जी मसाला आप अपने टेस्ट के हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे आधा चम्मच। मसाले डाल देंगे जो मैंने पीस कर तैयार किया हुआ है। और अब इसी में डाल देंगे नमक स्वाद अनुसार। आधा चम्मच डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। इससे इसका कलर बहुत अच्छा आता है सब्ज़ी का। और इन सबको डालकर मसाले को 10 से 15 मिनट तक ढक के भुनेंगे। बीच में इसे खोलकर एक से दो बार चला देंगे। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारा मसाला खूब अच्छी तरह से भुन गया है। मसाले से तेल भी निकल गया है। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। पानी आप अपने ग्रेवी के हिसाब से डाल सकते हैं। पानी डालकर खूब अच्छी तरह से चला देंगे और कढ़ाई को ढक देंगे हाई फ्लेम पर। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, हमारा ग्रेवी उबलने लगा है। और अब हम इसमें पकौड़े डाल देंगे जो मैंने फ्राई करके रखे हुए हैं। सारे पकौड़े डालने के बाद खूब अच्छी तरह से सब्ज़ी को चला देंगे और कढ़ाई को ढक देंगे पाँच मिनट तक मीडियम फ्लेम पर। ज़्यादा देर तक हमें नहीं ढकना है, सिर्फ़ पाँच मिनट ही ढककर पकाना है। और यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो गए हैं, हमारी सब्ज़ी बनकर बिल्कुल तैयार हो गई है। बड़े एकदम अच्छी तरह से फूल गए हैं। और अब हम इसी में ऊपर से थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे। एक बार फ्रेंड्स, आप हमारा ये रेसिपी ज़रूर से ट्राई करिएगा। इस सब्ज़ी को आप रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा किसी भी चीज़ के साथ खाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट लगता है। वीडियो अच्छी लगे फ्रेंड्स तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फिर मिलते हैं अपने अगली वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।